मुंबई, हिंदुस्तान का दिल और हिंदुस्तान के इस दिल ने आज तक कई बार से है इसकी शुरुआत हुई थी 1993 सीरियल बॉम ब्लास्ट से फिर 2002 बस ब्लास्ट, 2006 ट्रेन ब्लास्ट और 2008 टाज, 26 ग्यारण मगर मुंबई पर उनका सबसे बड़ा वार अब भी होना बकी था और इस वार को रोकने की जिम्मेदारी थी मुंबई आंटी टेर्रिस्म स्कॉर्ट के एक ही उताकी मुंबई पुलिस पासपोर्ट पे रिलिजन देखकर गोली नहीं चलाती क्रिमिनल रिकॉर्ड देखकर ठोक दिया हमारी इंटलिजन्स के हसाब से तुम्हारी तरह 40 लोग और हैं जो लशकर के स्लीपर सेल बन कर हिंदुस्तान में सालों से रह रहे हैं अभी उनका वक्त आया नहीं जब बक्त आएगा तुम्हें उन्हें धूनने की जरूरत नहीं पड़ेगी तुझे धून लिया तेरे बाकी साथियों को भी धून लेंगे 93 में एक टन आर्डी एक्स आया था जिसमें से सिफ चारसो किलो इस्तमाल हुआ और पूरा मुंबई हिल गया 600 किलो आज भी कही दफन है हिंदुस्तान ने मेरी किसमत बदली अब मैं हिंदुस्तान की किसमत बददूगा मेरे बच्चे बीवी अब मु को सिंदा चला दिया उन लोगोंने हम मानता हूं कि तुम्हारे साथ जो कुछ भी हुआ वो गलत था लेकिन तुमने भी तो सैकड़ो मासुमों की जाने ले ली उसका क्या शेहन में और भी पुनिस आफिसेस अपना काम कर रहे हैं लेकिन कोई भी ड्यूटी के लिए अपनी बच्ची की जान खत्रे में नहीं रालता इंटलिजिंस प्यूरो की थेरी शायद सही है लशकर का अगला टार्गेट मुंबयो का सूरिया वो लोग कब आएंगे यह में नहीं जानता पर वो आएंगे ज़रूर इस बार आएंगे ना तो देख लेंगे सालों को क्या करें सार शिवगर चले ये काम एक ही कमी ना कर सकता है इधर अल्लग लेवल का धनली चल रहा है सार ये लोग साथ गाड़ी में बॉम फिट की हैं जिस कोली से तू मरेगा उसके ओपर आईसा बड़े में लिखाऊंगा मेड इन इंडिया अक्खा पबली को मालू है कोन आने वाला है तेरे को नहीं मालू गाड़ी ऐसा हमेशा घुमा के क्यों आता है और तू हर बार हेलिकाप्टर पर क्यों लटकता है किसका ज्यादा बड़ा है इंट्री कोई फरक ने पड़ता है चलो अभी कुल, यवश् 2 तू यवश् 3 Сुल, यवश् 2 A-a-a-a-a-a-a-a-a-a-a-a-a-a-a-a-a-a-a i BBC Cgrav I-I-I-I